तो जय हिंद साथियों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोग का स्वागत है। इस वीडियो में आप लोग को बताना चाहूँ SSC GD 2024 के उड़ीसा का कितना कट ऑफ रहने वाला है बीएसएफ से आप लोग को दिखाना जा रहा हूँ, मेल और फीमेल दोनों का। तो ज़रूर लास्ट तक बने रहेगा और देखिएगा आप लोग का कितना स्कोर रहेगा तो आप लोग का बीएसएफ में सिलेक्शन होगा। तो देखिए पिछले साल कितने में सिलेक्शन हो गया था और पिछले साल ऑल इंडिया मिलाकर बीएसएफ का वैकेंसी कितना था मेल का। तो देखिए पिछले साल जो वैकेंसी था सत्रह हज़ार आठ सौ तिरासी वैकेंसी था ऑल इंडिया मिलाकर, और इस साल जो वैकेंसी है बीएसएफ में पाँच हज़ार दो सौ ग्यारह वैकेंसी है इस साल। तो इस साल आप लोगों का कितना कट ऑफ रहेगा तो पहले देख लेते हैं पिछले साल में कितना नंबर रहा था तो सिलेक्शन हो गया था उड़ीसा के। तो जनरल डिस्ट्रिक्ट की बात करो तो देखिए इक्यानबे पॉइंट जीरो आठ जिनका था उन लोगों का सिलेक्शन हो गया था ईडब्ल्यूएस का। और एससी की बात करो तो चौहत्तर पॉइंट जीरो नौ जिनका था सिलेक्शन हो गया था। और एसटी की बात करो तो इकहत्तर पॉइंट उनसत्तर और ओबीसी की बात करो तो तिरानबे पॉइंट उनसत्तर और यूआर कैंडिडेट की बात करो तो संतानवे पॉइंट सत्तर साठ जिनका था उन लोगों का सिलेक्शन हो गया था पिछले साल। और देखिए पिछले साल वैकेंसी कितना था जनरल डिस्ट्रिक्ट से, तो तीन सौ छः वैकेंसी था, ज़्यादा वैकेंसी नहीं था पिछले साल भी और इस साल भी ज़्यादा वैकेंसी नहीं है। तो नक्सल एरिया की बात करते तो देखिए नक्सल एरिया में जो बीएसएफ का कितने में सिलेक्शन हो गया था, ईडब्ल्यूएस की बात करते तो तैंतालीस पॉइंट उनतीस जिनका था उन लोग का सिलेक्शन हो गया था। और एससी की बात करो तो इक्यावन पॉइंट पचहत्तर जिनका था सिलेक्शन हो गया था। और एसटी की बात करो तो पैंसठ पॉइंट सत्रह जिनका था सिलेक्शन हो गया था। और ओबीसी की बात करो तो उनसत्तर पॉइंट जीरो पाँच और यूआर कैंडिडेट के नक्सल एरिया से चौहत्तर पॉइंट जीरो चौंसठ जिनका था सिलेक्शन हो गया था। नक्सल एरिया में वैकेंसी कितना था पिछले साल, तो देखिए तीन सौ उनचालीस वैकेंसी था पिछले साल। तो इस बार आप लोग का कितना कट ऑफ रहने वाला है एक्सपेक्टेड आप लोग को दिखाने जा रहा हूँ। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं SSC GD constable exam 2024 के बेस्ट बुक के बारे में, जो चक्षु प्रकाशन की है, बेस्ट बुक है। जरूर आप लोग तैयारी करेंगे तो आप लोग का बहुत फायदा होने वाला। तो देखिए चक्षु प्रकाशन की किताब का पीडीएफ यहाँ पर, फुल पीडीएफ यहाँ पर है, आप लोगों को मैं देखा। फरवरी 2024 के सॉल्व पेपर भी इसमें मुताबिक है, तो आप लोग ये किताब जरूर ले लेना क्योंकि आप लोगों के लिए ये रामबाण होने वाला है। बेस्ट बुक आप लोगों को देखा हूँ चक्षु प्रकाशन की। तो इसकी खासियत क्या है आप लोग यहाँ पर देखिए, जो यहाँ पर बहु विकल्पीय प्रश्न है, तो इसमें तीन हज़ार तीन सौ यहाँ पर है। और जो गोल्डन पेपर्स की बात करो तो ग्यारह है और प्रैक्टिस सेट की बात करो तो बीस इसमें दिया गया है। और गारंटी यहाँ पर देखिए एक सौ परसेंट चक्षु प्रकाशन आप लोग को दे रहा है, बेस्ट बुक है और यहाँ पर बेस्ट सेलर भी ये बुक है, तो आप लोग खरीद सकते हैं। तो कहाँ आप लोग को मिल सकता है ये बुक्स, तो इसके बात करते तो देखिए यहाँ पर चक्षु प्रकाशन की जो मेन वेबसाइट है आप लोग देख सकते हैं। और ऑर्डर की बात करते तो देखिए फ्लिपकार्ट और AMAZON से भी आप लोग खरीद सकते हैं ऑनलाइन।
तो देखिए डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को इस किताब का मैं लिंक दे दूंगा।
तो देखिए जनरल डिस्ट्रिक्ट की बात करो तो पहले देखिए जनरल डिस्ट्रिक्ट में वैकेंसी कितना है इस साल, तो 77 वैकेंसी है इस साल। और नक्सल एरिया से 124 वैकेंसी है इस साल। तो जनरल डिस्ट्रिक्ट के देखिए ई डब्ल्यू एस की बात करो तो 100 से 105 के बीच जिनका रहेगा, ठीक है, उन लोगों के लिए अच्छा स्कोर रहने वाला है। और एससी की बात करो तो 74 से 88 और एसटी की बात करो तो 81 से 85 और ओबीसी की बात करो तो 103 से 107 और यूआर कैंडिडेट की बात करो तो 107 से 112 के बीच जिनका रहेगा उन लोगों के लिए अच्छा स्कोर रहने वाला है इस साल के लिए सिलेक्शन के लिए। अगर देख लेते हैं इस साल आप लोगों का कितना स्कोर रहेगा तो सिलेक्शन मिलेगा। तो नेक्स्ट एरिया के देखिए से 55 के बीच जिनका रहेगा उन लोगों के लिए सिलेक्शन के लिए अच्छा स्कोर रहने वाला है। और एससी की बात करो तो 61 से 65 और एसटी की बात करो तो 75 से 78 और ओबीसी की बात करो तो 78 से 84 और यूआर कैंडिडेट की बात करो तो 84 से 88 के बीच जिनका रहेगा उन लोगों के लिए अच्छा स्कोर रहने वाला है बीएसएफ के लिए नक्सल एरिया से, ठीक है, मेल का। तो आप लोग को मैं दिखा दिया हूँ मेल का कट ऑफ आप लोग का इतना ही रहने वाला है। और जो आप लोग का फीमेल का कट ऑफ कितना रहेगा तो आप लोग को दिखाने जा रहा हूँ, तो ज़रूर देखिए लास्ट तक। देख लेते हैं फीमेल का कितना स्कोर रहेगा तो बीएसएफ में सिलेक्शन होने का चांस रहने वाला है। तो ऑल इंडिया मिलाकर पिछले बार कितना वैकेंसी था फीमेल का बीएसएफ से, तो देखिए तीन, तीन हज़ार एक सौ उनसत्तर वैकेंसी था पिछले साल ऑल इंडिया मिलाकर बीएसएफ से फीमेल का वैकेंसी। और इस साल कितना है ऑल इंडिया मिलाकर नौ सौ तिरसठ वैकेंसी है, ज़्यादा इस बार वैकेंसी नहीं है, ठीक है। तो पिछले बार कितना कट ऑफ गया था उड़ीसा का फाइनल मेरिट की बात को देखिए जनरल डिस्ट्रिक्ट से उननब्बे पॉइंट चौहत्तर जिनका था सिलेक्शन हो गया था। और एससी की बात करो तो तिहत्तर पॉइंट बाईस और एसटी की बात करो तो सतहत्तर पॉइंट सत्तर और ओबीसी की बात करो तो तिरानबे पॉइंट बावन और यूआर कैंडिडेट की बात करो तो पंचानवे पॉइंट इक्यावन जिनका था उन लोग का सिलेक्शन हो गया था पिछले साल बीएसएफ में फीमेल का। और पिछले साल वैकेंसी कितना था देखिए चौवन वैकेंसी था पिछले साल और इस जनरल डिस्ट्रिक्ट से और नक्सल एरिया से साइड वैकेंसी था। तो नक्सल एरिया ई डब्ल्यू एस तो वैकेंसी नहीं रहता है। और एससी की बात करो देखिए पचपन पॉइंट उनतीस जिनका था सिलेक्शन हो गया था। और एसटी की बात करो तो अड़सठ पॉइंट तिरानबे जिनका था सिलेक्शन हो गया था। और ओबीसी की बात करो तो छियासठ पॉइंट चौरानवे और यूआर कैंडिडेट की बात करो तो उनसत्तर पॉइंट पचास जिनका था उन लोग का सिलेक्शन हो गया था पिछले साल बीएसएफ में। और इस साल के एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात करो तो देखिए जनरल डिस्ट्रिक्ट और नक्सल एरिया के, तो नेक्स्ट जनरल डिस्ट्रिक्ट में जो इस साल जो वैकेंसी है सिर्फ चौदह वैकेंसी है फीमेल का। और नक्सल एरिया की बात करो तो देखिए तेईस वैकेंसी है। तो इस साल कितना नंबर रहेगा तो सिलेक्शन होगा, मेरिट होगा बीएसएफ के, तो आप लोग एक्सपेक्टेड कट ऑफ दिखाने जा रहा हूँ। तो जनरल डिस्ट्रिक्ट के पहले देख लेते हैं, ये देखिए ई डब्ल्यू एस के तो 100 प्लस जिनका है उन लोग का अच्छा स्कोर रहने वाला है मेरिट के लिए। और एससी के देखिए तिरासी प्लस रहने वाला है। और की बात करो देखिए सतासी प्लस रहेगा तो उन लोग के अच्छा स्कोर रहने वाला है। और ओबीसी की बात करो तो 103 प्लस जिनका है उन लोगों के लिए अच्छा स्कोर रहने वाला है फीमेल कैंडिडेट के लिए। और यू कैंडिडेट के देखिए 105 प्लस है उन लोगों के लिए अच्छा स्कोर रहने वाला है सिलेक्शन के लिए। तो आप लोग को जनरल डिस्ट्रिक्ट दिखा दिया हूँ। देख लेते हैं नक्सल एरिया के, तो नक्सल एरिया में ई डब्ल्यू एस का कोई वैकेंसी नहीं रहता है। और एस सी की बात करो तो देखिए पैंसठ प्लस जिनका रहेगा उन लोगों के लिए अच्छा स्कोर रहने वाला है फीमेल कैंडिडेट के लिए। और एस टी की बात करो तो अठहत्तर प्लस, और ओबीसी की बात करो तो छिहत्तर प्लस, और एस यू आर कैंडिडेट की बात करो तो अस्सी प्लस रहेगा तो उन लोगों के लिए अच्छा स्कोर रहने वाला है फीमेल कैंडिडेट के लिए। दोस्तों आप लोग का एक्सपेक्टेड कट ऑफ दिखा दिया हूँ मेल और फीमेल दोनों का, जो आप लोग का कितना नंबर रहेगा तो बीएसएफ में सिलेक्शन होने में चांस रहने वाला है। तो इतना ही आप लोग का कट ऑफ रहने वाला है इस साल के लिए बीएसएफ के लिए। अगले वीडियो में आप लोग को दिखाऊंगा सीआईएसएफ का कट ऑफ कितना रहने वाला है उड़ीसा के लिए। और हो सके तो आप लोग कमेंट जरूर करिएगा आईटीबीपी या कौन सा फोर्स का आप लोग कट ऑफ देखने चाहते हैं, कौन सा। ये वीडियो आप लोग को अच्छे लगे हैं तो ज़रूर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, और इस चैनल पर नए हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करना। और।